उत्तर भारत में बारिश का थोड़ा थोड़ा प्रकोप जारी, कहीं कहीं पर बारिश हो चुकी है, कहीं पर हो रही है और कहीं पर होने वाली होगी। अब इस बेमौसम की बरसात में कुछ पौधे तो हमारे खुश होंगे, पर कुछ पौधे नाराज़ हो जाएंगे क्योंकि उनको बारिश नहीं पसंद आएगी। तो चलिए जल्दी से एक नज़र डालते हैं कि कौन-कौन से पौधों को हमें बचाना है, नाराज़ ना हो जाए इस बारिश में। नमस्कार, Wasty Besty पर आज का एक छोटा सा video जो आपके लिए देखना बहुत ज़रूरी है, कहीं ऐसा ना हो कि इस बेमौसम में ये बेचारे नाराज़ हो जाएं आपसे। तो आपने अभी जो विंटर्स के पौधे लगा रखे होंगे ना, हल्की फुल्की बारिश हुई है तो कोई नुकसान नहीं होगा, आप रखे रहने दीजिए। पर अगर आपके यहाँ बारिश रुक रुक के लगातार हो रही है तो जब इनमें लगातार पानी पड़ेगा तो इन पौधों पे फ़र्क पड़ेगा। अगर आपके यहाँ शेड है, कुछ ऐसी व्यवस्था है जहाँ पर आप इनको रख सकते हैं तो इनको रख दीजिए, क्योंकि ज़्यादा पानी पड़ने से ये पौधे गलने लगेंगे तो कहीं ना कहीं फ़र्क पड़ेगा, जल्दी इनकी, आ, जो लाइफ होगी ख़त्म हो जाएगी। और इस बारिश की गलन से बचा लिया तो इनमें फ्लावरिंग आपकी लंबे समय तक होती रहेगी। पर जिनके यहाँ जगह नहीं है, मैंने भी कुछ बचा के रखी, सबको तो नहीं बचा सकती, पर जहाँ जहाँ जगह मिली है वहाँ वहाँ पर रख दिया। कुछ नन्हे मुन्ने हैं तो उनको भी इस बारिश के पानी से बचा लीजिए, कहीं ऐसा ना हो कि ज़्यादा पानी में ये बेचारे दम तोड़ दें। कैक्टस, आप सभी को पता है कि कैक्टस तो आप पानी में छोड़ेंगे ही नहीं, इसको तो सबसे पहले अंदर करेंगे और साथ ही साथ जो आपने सकलेंट्स लगाए हैं उनको भी अंदर करेंगे। आपने कलंचो लगा रखा है, इसको भी आप अंदर करेंगे। लगातार बारिश में ये गल जाएंगे और फिर अननेसेसरी बाद में आपको पछताने से कुछ नहीं मिलेगा। बहुत सारे आपके पास डेलिकेट पौधे होंगे। अपना ये बटरफ्लाई प्लांट, इसको भी आपके पास है तो आप इसको अंदर रख लीजिए। ज़्यादा पानी लगातार पड़ेगा तो इसके बल्ब्स गल जाएंगे। और सकलेंट्स देखिए, कल मैं बाहर गई थी, मेरे पीठ पीछे घर में बारिश हुई, बंदरों ने आतंक मचाया तो इनमें काफ़ी सारा पानी पड़ गया और अब इनको रखा है ऐसी जगह पे जहाँ पर बारिश का पानी ना पड़े, है ना। पर अभी पौधों का सारा पानी सूख चुका है तो मेरे ख्याल से इन पौधों को अभी कोई नुकसान नहीं होगा। पर आप भी सतर्क हो जाइए, बारिश में लगातार इनको छोड़ देंगे तो ये पौधे आपके निश्चित रूप से गल जाएंगे। जो एक्सपर्ट्स हैं उनको सब कुछ पता है, पर मेरी छोटी-छोटी टिप्स मेरे उन भाई बहनों के लिए होती हैं जो कहीं ना कहीं कोई ना कोई गलती कर देते हैं। तो आपके पास जो सकलेंट्स हैं वो अंदर करिए। इवन आपके पास जो स्नेक प्लांट है, जेड प्लांट है, ये सारे सकलेंट्स की कैटेगरी में आते हैं। लगातार बारिश में छोड़ देंगे तो ये पौधे गलने लगेंगे। मदर ऑफ थाउजेंड्स ये भी है तो इसको भी आप अंदर कर लीजिए। थोड़ी बहुत जिनके यहाँ हुई है उनको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। लगातार अगर हो रही है तो फिर आपको सतर्क होना पड़ेगा। पर्पल हार्ट हो गया, बोट लिली हो गया, आपका स्पाइडर प्लांट हो गया, ये सारे आप अंदर रखें। देखिए यहाँ पर इस कोने में ओपन में रखे थे मेरे सारे सकलेट्स और बारिश हुई तो ये गीले हो गए। अपना क्रिसमस कैक्टस ये भी ज़्यादा पानी में गल जाएगा, आपके पास है तो आप इसको भी अंदर रख लीजिए, है ना। और बाकी जो आपके इस तरह के प्लांट्स हैं हार्डी हैं, उनको बाहर छोड़ दीजिए, चिंता की कोई बात नहीं। बस ये छोटा सा रिमाइंडर था जिससे कि आपके भी पौधों को कोई नुकसान ना हो, हमेशा स्वस्थ रहें। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए, आपके किसी अपने को ज़रूरत है तो शेयर कर दीजिए और चाहते हैं तो एक लाइन का कमेंट भी छोड़ दीजिए। मिलती हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।